नमस्ते बच्चों, कैसे हैं जी आप सभी लोग? सब लोग अच्छे हैं ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो देखिए बच्चों, हमने अलजेब्रा का चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट किया है, जिसमें हमने कितने एक्सरसाइज कंप्लीट कर लिए हैं? तो अभी तक हमने चार एक्सरसाइज कंप्लीट कर लिए हैं, है ना? Practice set 6.1, 6.2, 6.3 और 6.4 हमने कंप्लीट कर लिया है। इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं practice set 6.5, ठीक है? तो यहाँ पर हम लोग किसके बारे में जानेंगे बच्चों? तो यहाँ पे हम लोग polygon के बारे में जानेंगे कि polygon क्या होता है और किस तरीके से बनाया जाता है, ठीक है। तो polygon का एक जीता जाता एग्जाम्पल आपके सामने है। देखो बच्चों, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना, यही क्या है आपका polygon है, ठीक है। अब polygon कैसे बनाया जाता है वो मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ, फिर उसके बाद हम लोग ये क्वेश्चन पे चलेंगे, ठीक है। तो देखो बच्चों, polygon बनाने के ना दो तरीके हो सकते हैं, वो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करेगा। एक तो आप क्या कर सकते हो, हिस्टोग्राम बना करके polygon बना सकते हो, और दूसरा आप क्या कर सकते हो बच्चों, बिना हिस्टोग्राम बनाए भी polygon बना सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करेगा, जैसा आपसे सवाल पूछा रहेगा उस तरीके से आप लोग आंसर देना, ठीक है। तो अब देखो पहला वाला तरीका आपको बताती हूँ। अगर आपको हिस्टोग्राम की मदद से polygon बनाना है तो कैसे बनाओगे? जैसे कि हिस्टोग्राम कैसे होता है बच्चों, पिछले एक्सरसाइज में सीखा था ना 6.4 में, कैसे होता है। हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से बॉक्सेस बनाते हैं, याद आ रहा है आप लोगों को? हाँ दिख रहा है ना, थोड़ा छोटा छोटा है पर दिखेगा, चलो ठीक है, बस आपको समझाना चाहती हूँ। यस, ये रहा, फिर यहाँ पे ये रहा, ठीक है, ये रहा एक बॉक्स, बराबर। अब आपको यहाँ पे क्या करना है ना बच्चों, polygon बनाना है। तो पता है क्या करने का, सुनो, जैसे कि यहाँ पे ना आ, क्या है, जैसे सपोज करो इधर टेन है और इधर क्या है बच्चों ट्वेंटी, मतलब इसका क्लास क्या है दस से लेकर के बीस, ठीक है। तो 10 से 20 के बीच में मतलब इसका जो क्लास मार्क है वो क्या होगा बच्चों, हम लोग क्या करते हैं, अगर हमको क्लास मार्क निकालना रहता है तो क्या करते हैं, जो अपर क्लास और ये लोअर क्लास रहते हैं उन दोनों को प्लस करते हैं, डिवाइड करते हैं टू से, ठीक है। तो देखो इसका हाफ क्या होगा, 10 प्लस ट्वेंटी करो बच्चों और हाफ कर दो तो 10 और 20 कितना होता है, 30 होता है। 30 को डिवाइड करेंगे टू से तो कितना आएगा, 15, यानी कि ये क्लास में क्लास मार्क कितना आ रहा है बच्चों, यस 15 आ रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, 15 कहाँ पर आएगा, 10 और 20 के बीच में, यानी कि यहाँ पर आएगा। तो आप क्या करोगे, बीचों बीच में ले जा करके इधर मार्क कर दोगे, ठीक है। वैसे ही आपको हर टाइम करना है। देखो यहाँ पे भी आपको बीच में जा करके मार्क करना है, यहाँ पे भी करना है और यहाँ पे भी करना है, ठीक है। अब क्या, इतना तो कर दिया, अब उसके बाद क्या, तो सुनो ध्यान से, आपको क्या करना है, ये जो मिडिल पॉइंट्स है ना उनको इस प्रकार से ज्वाइंट कर देना है। यस एवरीवन, कर दिया हमने। तो क्या आप इसको polygon बोल सकते हो? अभी ये कंप्लीट नहीं है, ठीक है, क्योंकि देखो ये जो है ना आपका polygon जो है ना बच्चों, वो चारों तरफ से पैक होना चाहिए, लेकिन ये तो पैक नहीं है, दिख रहा है आपको। देखो ये कहाँ पैक है, ये तो इस तरीके से है, किधर से भी बंद है क्या, नहीं ना। तो हमें क्या करना पड़ता है, polygon को देखो बंद करना पड़ता है हमेशा। जैसे ये जो आपके सामने है ना, ये देखो चारों ओर से पैक है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो खुला हुआ है। तो फिर क्या किया जाए, तो देखो हम लोग क्या करते हैं ना, जब भी polygon बनाते हैं तो एक एक्स्ट्रा क्लास लेते हैं। किस लिए लेते हैं, polygon को क्लोज करने के लिए, बंद करने के लिए, ठीक है। तो देखो ये 10 है ना, तो 10 के अगर आप पीछे जाओगे, मतलब देखो हमारा क्लास किस तरीके से आपको थोड़ा सा यहाँ पे समझाना चाहती हूँ, ठीक है।
चलिए समझ लीजिए बस आप लोग, रुकिए रुकिए, ये तीस है, मतलब यहाँ पे दस दस का गैप लिया है हमने, ठीक है। तो अगर मैं इसके पीछे जाऊंगी, देखो बताती हूँ आपको, जैसे यहाँ पे हमारा क्लास ना कुछ इस तरीके से है, दस से बीस, फिर बीस से तीस, ठीक है, फिर यहाँ पे है तीस से चालीस, समझे। तो अब मुझे इसके पीछे वाला क्लास चाहिए, इसके प्रीसीडिंग वाला क्लास चाहिए, तो कैसे मिलेगा? यहाँ पे देखो कितने का डिफरेंस आ रहा है, दस दस का डिफरेंस आ रहा है, बराबर। तो देखो ये वाला टेन यहाँ पे जाएगा, मतलब यहाँ पे जो लोअर लिमिट है वो अपर लिमिट बन जाएगा, और फिर इसमें से दस माइनस करोगे तो ज़ीरो, यानी कि इसका जो क्लास है इसके ऊपर वाला क्लास क्या आएगा बच्चों, ज़ीरो से लेकर के दस, ठीक है। तो ज़ीरो से लेकर के दस यानी ये वाला, ठीक है। तो अभी देखो बच्चों ज़ीरो से दस, इसमें जो बीच वाला पॉइंट रहेगा ना, ज़ीरो से दस के बीच में क्या आएगा, पाँच आएगा, तो यहाँ पे हम लोग पॉइंट लगा देंगे, ठीक है। वैसे ही आपको लास्ट में भी करना है, इधर भी करना है, ठीक है। तो देखो जैसे ये तीस से लेकर के ये चालीस है, ये पचास है, ठीक है। रुको एक काम करते, रुको एक मिनट, ये सपोज करो कि हमारा जो लास्ट क्लास है ना, ये बीस से तीस, चालीस, ये देखो ये चालीस से पचास है, बराबर, ठीक है। अब चालीस से पचास के आगे हमको जाना है, रुको यहाँ पे मैं लिख देती हूँ फोर्टी टू फिफ्टी, ठीक है। अब इसके आगे वाला मुझे क्लास चाहिए तो कैसे मिलेगा, ये जो फिफ्टी है ये मेरा लोअर क्लास हो जाएगा, और इसके बाद क्या आएगा बच्चों, टेन टेन का डिफरेंस लिया है ना, तो पचास में दस जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी, यानी जो हमारा अगला क्लास है बच्चों वो क्या होगा, फिफ्टी टू सिक्सटी, ठीक है। तो फिफ्टी टू सिक्सटी के बीच में क्या आएगा, फिफ्टी फाइव आएगा, तो यहाँ पे आप लोग एक पॉइंट लगा दोगे, ठीक है। अब क्या करना है, तो इसको ऐसे ज्वाइंट कर दो और इसको यहाँ से आप ज्वाइंट कर दो, ठीक है। अब ये है आपका polygon, समझ रहे हो कि नहीं। तो इस तरीके से हिस्टोग्राम का यूज करके आप क्या कर सकते हो, polygon बना सकते हो, ठीक है। आपको ये याद रखना है कि जो भी क्लास दिया रहता है ना, उसके आगे वाला एक क्लास आपको अपने मन से लेना है और एक पीछे वाला क्लास लेना है, ठीक है, जिसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी बच्चों, ज़ीरो। जैसे यहाँ पर हमने ये जो क्लास लिया ज़ीरो से टेन, ये हमने अपने से लिया ना, तो इसकी फ्रीक्वेंसी हमेशा ज़ीरो होगी, जो आप अपने मन से लोगे उसकी फ्रीक्वेंसी ज़ीरो मानने का। यहाँ पे भी देखो इसकी फ्रीक्वेंसी ज़ीरो है ना, फ्रीक्वेंसी ज़ीरो थी तभी तो हमने ये एक्स एक्सिस के ऊपर पॉइंट्स को प्लॉट किए, समझ रहे हो कि नहीं। तो ये हिस्टोग्राम का यूज़ करके आप कर सकते हैं। और एक और बात सुन लीजिए, जब भी आप हिस्टोग्राम की मदद से क्या करते हो, polygon बनाते हो ना, तो वहाँ पे आपको कोऑर्डिनेट्स नहीं लिखने पड़ते। जैसे यहाँ पर देखेंगे अगर आप लोग, तो हर एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स को हमने लिखा है। जैसे ये वाला पॉइंट का कोऑर्डिनेट ये होगा, इसका ये होगा, इसका ये होगा, ठीक है। लेकिन जब भी आप क्या करते हो, हिस्टोग्राम की मदद से polygon बनाते हो ना, तो वहाँ पे आपको कोऑर्डिनेट्स लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। अगर आपने ऐसे बनाया तो कोऑर्डिनेट्स लिखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आपने ऐसे नहीं बनाया, मतलब आपने ऐसे ही बना दिया, इस तरीके से बनाया, तो फिर आपको क्या करना होता है, कोऑर्डिनेट्स लिखने होते हैं, ठीक है। तो बस यही था बच्चों polygon का छोटा सा कंसेप्ट। अभी एक्चुअल में कैसे बनाया जाता है वो हम लोग अभी आगे सीखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू और थ्री में हमको वही करना है, ठीक है। तो चलो अभी देखते हैं, पहले तो इस क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करते हैं, उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे आगे।
ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर वन के लिए हमें क्या करना है, देखो क्या लिखा है, observe the following polygon and write the answer of the questions below it. मतलब यहाँ पर ये जो polygon दिया गया है ना बच्चों, इसे आपको अच्छे से देखना है, ठीक है, एकदम अच्छे से इसको ऑब्जर्व करो, फिर उसके बाद यहाँ पे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं इनको मतलब इनके आंसर्स देने हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा हम लोग समझ लेते हैं। देखो बच्चों, एक्स एक्सिस पे क्या दिखाया गया है, मार्क्स, ठीक है, और वाई एक्सिस पे क्या है, स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। यहाँ पे स्केल ऑलरेडी लिखा हुआ है और ये सब कुछ क्या है मैं आपको थोड़ा बता देती हूँ। देखो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है ना, ये क्या है, तो 20 और 30 जो आपका क्लास है ना, इसका बीच वाला पॉइंट है, यानी कि ये आपका क्या है बच्चों, क्लास मार्क है, ठीक है, क्लास मार्क। देखो 20 और 30 को जोड़ोगे तो कितना आएगा, 50, 50 का आधा कर दो 25, मतलब यहाँ पर क्या है 25, ठीक है। फिर उसके बाद ये वाला जो पॉइंट है ये कहाँ पे आ रहा है, तो देखो ये ना 30 और 40 के बीच में, बीच में आ रहा है। देखो ऐसे ऐसे बनाओगे तो यहाँ पे जाएगा, ठीक है। और वाई एक्सिस पे ये कहाँ पे आ रहा है बच्चों, 20 पे। देखो इसका कोऑर्डिनेट भी लिखा हुआ है 35 टू 20, मतलब 35 और 20, यानी कि एक्स एक्सिस पे 35 और वाई एक्सिस पे कितना है 20, समझ में आ रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पे भी देखो इस पॉइंट के लिए कोऑर्डिनेट क्या है 45 और 40, मतलब ये वाला जो पॉइंट है ना बच्चों, ये मतलब ये वाला जो नंबर है ये ना एक्स को रिप्रेजेंट करेगा और दूसरा वाला वाई को रिप्रेजेंट करेगा, हम जानते ही हैं अच्छे से, ठीक है। तो ये देखो ये जो 45 है ना, इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स एक्सिस पे क्या 45 और वाई एक्सिस पे क्या 40, ठीक है। इसी तरीके से बाकी के भी यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं, बराबर। तो चलो अभी देखते हैं एक एक करके क्वेश्चंस को। क्वेश्चन क्या है, which class has the maximum number of students. आपको ये बताना है कि कौन से क्लास में, मतलब कौन सा क्लास ऐसा है जहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। तो देखो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कहाँ पे दिखाया गया है, वाई एक्सिस के ऊपर दिखाया गया है, ठीक है। तो आप वाई कोऑर्डिनेट देखो कौन सा सबसे बड़ा है, तो चलो देखते हैं। देखो बच्चों वाई कोऑर्डिनेट मतलब दूसरा नंबर देखना है, दूसरा वाला, ठीक है। ये तो 20 है, ये 40 है, ये 50, ये 60, 35, 15। बताइए कौन सा ज़्यादा है, वाई कोऑर्डिनेट कहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पर ज़्यादा है, ठीक है, दिस वन, बराबर। अब ये वाला जो पॉइंट है ना बच्चों, ये कौन से क्लास में आ रहा है, तो देखो इसका क्लास मार्क क्या है, 65। 65 का मतलब आप समझ रहे हो, देखो अगर आप यहाँ से लाइन खींचोगे ना तो ये कहाँ पे आ रहा है पता है आपको, 60 टू 70 के बीच में आ रहा है। कहाँ पर, ये थोड़ा मेरा लाइन टेढ़ा मेढ़ा बनेगा लेकिन आपको बता देती हूँ। देखो इसका क्लास मार्क क्या है 65, इसका मतलब ये कौन से क्लास के बीच में आएगा, 60 टू 70 के बीच में आएगा, है ना। देखो 60 से लेकर के 70 के बीच में ही तो 65 आता है ना, समझे कि नहीं। तो यहाँ पे इसके लिए क्लास क्या हो जाएगा बच्चों, 60 टू 70, समझ रहे हो। तो देखो 60 टू 70 ऐसा क्लास है जिसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या है, मैक्सिमम, यानी कि सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो आंसर कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा कि class 60 to 70 has the maximum number of students, maximum number of स्टूडेंट्स, ठीक है, यहाँ पे स्टूडेंट्स लिख देते हैं। यस, पहला क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, समझ में आया ना आपको। चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल क्या है कि write the classes having zero frequency, यानी कि आपको वो क्लास बताना है जिनमें फ्रीक्वेंसी क्या है, ज़ीरो। फ्रीक्वेंसी का मतलब समझ रहे हो बच्चों, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी कहाँ कहाँ पे ज़ीरो है, तो देखो बच्चों एकदम ध्यान से देखना, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आपको ज़ीरो दिखाई दे रहा है क्या? नहीं, फ्रीक्वेंसी मतलब आपको क्या देखना है, वाई एक्सिस को ही देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे तो ट्वेंटी है, यहाँ पे तो फोर्टी है, ये फिफ्टी, ये सिक्सटी है ना। कहाँ पे फ्रीक्वेंसी ज़ीरो है, तो ये वाले पॉइंट पे जो आपकी फ्रीक्वेंसी है ना बच्चों वो हो जाएगी ज़ीरो। देखो अगर मुझे ये वाले पॉइंट का कोऑर्डिनेट लिखना है तो मैं क्या लिखूंगी, देखो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा twenty five and Y coordinate क्या होगा बच्चों ज़ीरो। क्यों ऐसा, क्योंकि ये तो, अ, किसके ऊपर है, ये एक्स एक्सिस के ऊपर है ना, और हम जानते हैं कि एक्स एक्सिस के ऊपर वाई कोऑर्डिनेट हमेशा क्या होता है बच्चों, ज़ीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव टू और ट्वेंटी फाइव और ज़ीरो, ठीक है। इसका मतलब आप समझ रहे हो, देखो यहाँ पे जो आपकी फ्रीक्वेंसी है ना वो क्या है, ज़ीरो। एक तो ये वाला क्लास हो गया बीस से तीस, ठीक है, और दूसरा क्लास देखो बच्चों यहाँ पे नौ से, अ, नब्बे से लेकर के सौ में अगर मुझे इसका कोऑर्डिनेट लिखना है तो बताओ मैं कैसे लिखूंगी। देखो नाइन्टी और हंड्रेड के बीच में क्या आएगा नाइन्टी फाइव और वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे भी जो आपका फ्रीक्वेंसी है ज़ीरो है और इधर भी आपका फ्रीक्वेंसी क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा बच्चों, पहला तो ये वाला क्लास आएगा और दूसरा ये वाला क्लास, मतलब ये दो क्लास ऐसे हैं जिसमें फ्रीक-, जिसमें आपकी फ्रीक्वेंसी क्या है बच्चों, ज़ीरो है, ठीक है। तो आंसर कैसे लिखोगे, यहाँ पे लिखिएगा कि द क्लासेस, पहला तो क्लास कौन सा है बच्चों, बीस से लेकर के तीस, ठीक है, ट्वेंटी टू थर्टी, एंड दूसरा क्लास कौन सा है नाइन्टी टू हंड्रेड, ठीक है, ninety to hundred have zero frequency, ठीक है। समझ गए बच्चों, तो ये आपका आंसर है। चलो आगे देखते हैं। अगला यहाँ पे है कि what is the class mark of the class having frequency of fifty students. देखो बच्चों आपको ना क्या करना है, देखो वो क्लास का क्लास मार्क बताना है जिसमें, अ, फ्रीक्वेंसी कितनी है बच्चों, फिफ्टी स्टूडेंट्स की फ्रीक्वेंसी है। तो फिफ्टी फ्रीक्वेंसी कहाँ पर है देख करके बताओ, यहाँ पर है, ठीक है, समझ रहे हो। ये देखो यहाँ पे ये वाले पॉइंट पे, ठीक है, फ्रीक्वेंसी क्या है फिफ्टी है, बराबर। तो इसका हमें क्या बताना है बच्चों, क्लास मार्क बताना है। तो क्लास मार्क तो आप जानते ही हैं, अरे देखो तो सही, इसके बगल में ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है, क्लास मार्क है, ठीक है। polygon जो बनाया जाता है वो क्लास मार्क के ऊपर ही हम लोग बनाते हैं। अभी देखा था ना आप लोगों ने, जो हमने हिस्टोग्राम बनाया था उसके बीच वाला पॉइंट हम ले रहे थे, यानी क्लास मार्क हम ले रहे थे, ठीक है। तो इसका क्लास मार्क क्या हो जाएगा, फिफ्टी, फिफ्टी फाइव हो जाएगा। कितना सिंपल है। तो चलिए लिख देते हैं यहाँ पे, क्या लिखेंगे, the class mark of the class, the class mark of the class having frequency of 50 students is क्या आएगा बच्चों? यस 55 समझेगी नहीं? बस खत्म। चलो अब यहाँ पे अगला वाला सवाल देख लेते हैं क्या है। Write the lower and upper class limits of the class whose class mark is 85 यानी कि देखो जिसका मतलब हमें क्या लिखना है, वो क्लास का लोअर एंड अपर लिमिट बताना है। ध्यान से सुनना, lower and upper class limit बताना है उस क्लास का जिसमें क्लास मार्क क्या है बच्चों 85। तो देखिए क्लास मार्क कहाँ पर 85 है, देख करके बताओ। क्लास मार्क मतलब अभी आपको ये वाला देखना है, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट देखना है, तो कहाँ पर 85 है, यहाँ पर है, बराबर। तो अभी ये जो आपका क्लास मार्क है ना बच्चों, ये कौन से क्लास में आएगा, तो ये आ रहा है 80 और 90 वाले क्लास में, ठीक है, मतलब 80 से 90, ठीक है। तो अब देखो बच्चों, इसका जो लोअर क्लास लिमिट है वो क्या हो जाएगा, 80 हो जाएगा, और अपर लिमिट क्लास क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा, ठीक है, यही बताना था ना। लोअर मतलब देखो जैसे 0 टू 5 दिया है, ठीक है, तो ये हो जाएगा लोअर क्लास लिमिट और ये हो जाएगा अपर क्लास लिमिट, ठीक है। तो 85 कहाँ पे आ रहा है, 80 और 90 के बीच में, तो ये आपका लोअर क्लास लिमिट है और ये आपका अपर क्लास लिमिट है, ठीक है। चलिए आंसर लिख देते हैं। क्या लिखेंगे कि the lower and upper class limit limits of the class of the class whose class mark is class mark is 85 are, बताइए लोअर क्लास लिमिट क्या हो जाएगा बच्चों 80 एंड अपर क्लास लिमिट क्या हो जाएगा 90, ठीक है। अब देखो लास्ट में क्या है कि how many students are in the class 80 to 90, मतलब 80 टू 90 का जो क्लास है ना उसमें कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मतलब वाई एक्सिस पे आपको देखना है। तो चलो देखते हैं, 80 टू 90 यानी कि ये वाला आ जाएगा, ये वाला क्लास आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, तो देखो बच्चों इसके बीचों बीच में ये वाला पॉइंट है ना, तो यहाँ पे देखो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, 15 है, समझ रहे हो कि नहीं। देखो 80 टू 90 का क्लास मार्क हो जाएगा 85, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, 15 है, तो इसका आंसर क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखिएगा कि the number of students in the class 80 to 90 are 15, ठीक है। कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, तो 15 है, बस देख लीजिए। यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट कर लिया, ठीक है। आई होप कि आप लोग को समझ में आया ही होगा, समझा ना बच्चों आपको। देखो अच्छे से इसको देखना, उसके बाद से आंसर लिखते जाइएगा, ठीक है, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी।
चलिए बच्चों अभी हम लोग देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो इसमें हमें क्या करना है, देखो क्या लिखा है, show the following data by a frequency polygon, यानी कि ये जो डेटा दिया गया है इसे हमें शो करना है किसकी मदद से, तो फ्रीक्वेंसी polygon की हेल्प से, ठीक है। तो कैसे होगा बच्चों, चलो आपको बताती हूँ। यहाँ पे देखो पहला तो क्लास दिया है, देखो इलेक्ट्रिसिटी बिल, मतलब ये आपका क्या है, क्लास है, और ये क्या है, फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या करना होता है पता है, इस तरीके से टेबल बनाना होता है, ठीक है। अब टेबल में क्या क्या आएगा, तो पहला जो कॉलम है ना बच्चों उसमें क्लास लिखने का, ठीक है, जो आपका क्वेश्चन में क्लास दिया है उसको इधर लिखने का। फिर उसके बाद दूसरे कॉलम में आपका आता है बच्चों क्लास मार्क, ठीक है, क्लास मार्क जानते हो ना कैसे निकाला जाता है, यस। और फिर तीसरे वाले में क्या लिखने का, यस एवरीवन, फ्रीक्वेंसी लिखने का, ठीक है, फ्रीक्वेंसी बराबर। और लास्ट वाले में आप क्या लिखोगे, तो यहाँ पे क्या आता है ना, कोऑर्डिनेट आता है। देखो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट्स, ठीक है। चलिए बच्चों अभी हम लोग क्लास लिख लेते हैं। तो क्लास मतलब ये इलेक्ट्रिसिटी बिल है ना, तो इधर ब्रैकेट में लिख करके बता दीजिए ये क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, है ना, इलेक्ट्रिसिटी बिल जो किसमें है, तो रुपीज़ में है, ठीक है। तो यहाँ पे रुपीज़ का सिंबल भी डाल दीजिएगा। फिर उसके बाद फ्रीक्वेंसी क्या है बच्चों, फैमिलीज, तो यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दीजिएगा फैमिलीज, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे क्लास लिखते जाते हैं। तो सुनिए बच्चों ध्यान से, क्या करना है, एक लाइन आप ऊपर से छोड़िएगा, एक लाइन नीचे से छोड़िएगा, ठीक है। पहले ऊपर से एक लाइन छोड़ दो और यहाँ से लिखना शुरू करो। यहाँ पे हम लिखेंगे ज़ीरो से लेकर के दो सौ, फिर दो सौ से कितना, चार सौ। ये क्यों छोड़ा है अभी आपको बताऊंगी थोड़ी देर बाद, ठीक है। पहले हम इसको लिख लेते हैं। फिर चार सौ से कितना है बच्चों, छः सौ है, ठीक। फिर six hundred to eight hundred, yes, and after that eight hundred to one thousand, ठीक है। चलिए ये लिख दिया। अब हमें क्या करना है बच्चों, तो क्लास मार्क फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो क्लास मार्क कैसे मिलता है, हम क्या करते हैं, लोअर क्लास लिमिट और अपर लिमिट दोनों को प्लस करते हैं और डिवाइड करते हैं टू से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है बच्चों, देखो जीरो प्लस ट्वेंटी, तो zero plus twenty, zero plus two hundred क्या आएगा, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड का हाफ करो कितना आएगा बच्चों, तो यहाँ पे आ जाएगा हंड्रेड, ठीक है। फिर चार सौ और दो सौ कितना हो जाएगा, छः सौ, छः सौ का आधा कितना होता है, यस थ्री हंड्रेड। फिर six hundred and four hundred thousand आएगा, थाउजेंड का हाफ करेंगे तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा। Eight hundred and six hundred fourteen hundred, इसका हाफ कर दो बच्चों कितना आएगा, सेवन हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे देखो one thousand and eight hundred कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड एट हंड्रेड, इसका हाफ कर दो कितना आ जाएगा, यस एवरीवन नाइन हंड्रेड, ठीक है। इतना हमने कर दिया। उसके बाद अभी हमको फ्रीक्वेंसी लिखना है, तो फ्रीक्वेंसी तो ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया गया है ना, तो चलिए लिख लेते हैं। पहला क्या है बच्चों, दो सौ चालीस लिख लीजिए। उसके बाद दूसरा क्या है, तीन सौ, यस ये भी लिख लिया। फिर ये 450, फिर आगे देखो क्या है बच्चों 350, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 350 और लास्ट में फ्रीक्वेंसी क्या है 160, तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं बच्चों 160, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर कोऑर्डिनेट आएगा। अब सुनो ध्यान से, ये जो है ना बच्चों ये आपका एक्स है और ये जो है ना ये आपका वाई है, क्योंकि हम जानते हैं जो क्लास होता है उसको हम कहाँ पे दिखाते हैं बच्चों, एक्स एक्सिस पे दिखाते हैं, ठीक है। और जो हमारा फ्रीक्वेंसी होता है उसको हम लोग वाई एक्सिस पे दिखाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है फ्रीक्वेंसी और ये आपका क्या है बच्चों क्लास मार्क है, बराबर। तो इसीलिए ये आपका एक्स होगा और ये क्या हो जाएगा वाई, ठीक है। तो जब भी हम लोग कोऑर्डिनेट लिखते हैं किसी भी पॉइंट का तो कैसे होता है, पहले एक्स आता है बाद में वाई आता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी वैसे ही होगा, पहले एक्स आएगा बाद में वाई आएगा। तो बताइए बच्चों क्या है, यस हंड्रेड और टू हंड्रेड एंड फोर्टी, मतलब एक्स कोऑर्डिनेट आपका हंड्रेड है और वाई कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों टू हंड्रेड एंड फोर्टी है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिएगा एक्स कोऑर्डिनेट क्या है three hundred, Y coordinate is also three hundred, ठीक है। यहाँ पे देखो X coordinate is five hundred and Y coordinate is four hundred and fifty, ठीक है। फिर यहाँ पे X coordinate is seven hundred and Y coordinate is three fifty और यहाँ पे देखो बच्चों एक्स कोऑर्डिनेट आपका नाइन हंड्रेड है एंड वाई कोऑर्डिनेट क्या है वन हंड्रेड एंड सिक्सटी, ठीक है। तो इतना काम हमने कर लिया। अब ये जो दो लाइन हमने छोड़ी है ना, ये मैं आपको लास्ट में बताती हूँ, ठीक है, थोड़ी देर बाद बताती हूँ, ओके। जब इसका काम पड़ेगा ना तब मैं आपको बताऊंगी तो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो अभी इन दोनों को ऐसे ही रहने दो। चलिए बच्चों अभी हम लोग ये जो polygon है ना उसको बनाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, सुनो आपको थोड़ा और थोड़ा डिटेल में बता देती हूँ। देखो बच्चों ये जो आपका फ्रीक्वेंसी polygon है ना बच्चों, वो आप चाहो तो क्लास को भी कंसिडर करके बना सकते हो या फिर क्लास मार्क को कंसिडर करके भी बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ना क्लास मार्क की हेल्प से बनाते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, आप जानते ही हो कि जो क्लास है उसको कहाँ पे दिखाया जाता है, तो एक्स एक्सिस पे दिखाया जाता है और जो फ्रीक्वेंसी होता है उसको वाई एक्सिस पे दिखाया जाता है। तो चलिए फिर इसकी नंबरिंग फटाफट से कर लेते हैं बच्चों। तो यहाँ पे हमें कितने का डिस्टेंस लेना चाहिए, देखिए अभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए क्या है, वाई कोऑर्डिनेट की पहले हम लोग बात कर लेते हैं। तो 240, 300, तो यहाँ पे हमें 50 50 का डिस्टेंस लेना चाहिए। तो देखो ये ज़ीरो है, ज़ीरो से ये 50 पे गया, उसके बाद से 100 पे गया, फिर यहाँ पे 150 आएगा, आफ्टर that 200, यहाँ पे आ जाएगा 250, फिर 300 आएगा। देखो ये सारी चीज़ें आपको अपने ग्राफ बुक में करनी है, ठीक है, अच्छे से समझ लीजिए, ग्राफ बुक में बनाना है। फिर 350 और यहाँ पे क्या आएगा 400, ठीक है। ये हमारा क्या है बच्चों, वाई एक्सिस है और ये आपका क्या है, एक्स एक्सिस है, ठीक, समझे कि नहीं। ये वाई है, ये एक्स एक्सिस है, बराबर। चलिए अभी यहाँ पे भी इसकी नंबरिंग कर लेते हैं। और एक और बात मुझे बताइएगा कि यहाँ पे क्रिंक मार्क बनाया जाएगा कि नहीं। तो देखो हमारा क्लास कहाँ से शुरू हो रहा है, ज़ीरो से। तो मैंने आपको क्या बोला था, जब भी आपका क्लास ज़ीरो से शुरू नहीं होता है तब जाके क्रिंक मार्क बनाने का। तो ये तो ज़ीरो से शुरू हो रहा है ना, तो हमें यहाँ पे क्रिंक मार्क बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यस, चलो आगे चलते हैं और यहाँ पे नंबरिंग फटाफट से करते हैं।
तो देखो बच्चों, हम लोग कैसे करने वाले हैं। मैंने आपको क्या बोला कि यहाँ पे हम लोग क्लास मार्क को कंसिडर करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आप लोग क्या दिखाओगे, क्लास मार्क दिखाओगे, ठीक है। तो देखो हंड्रेड है, थ्री हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड, सेवन हंड्रेड और नाइन हंड्रेड। तो हमें क्या करना चाहिए, कितने कितने का डिस्टेंस लिया जाए। तो चलिए बच्चों, यहाँ पे हम लोग दो दो सौ का डिस्टेंस ले लेते हैं, ठीक है। तो देखो ये सबसे पहले कहाँ से गया ना, जीरो से लेकर के ये सौ पे गया, ये क्या है सौ, ठीक है। फिर ये सौ से लेकर के यहाँ पे हम लोग डिस्टेंस लेते हैं, कहाँ तक जाना है, नाइन हंड्रेड तक ना। तो क्या ये नाइन हंड्रेड तक हो पाएगा, एक बार काउंट करने दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, हो सकता है बच्चों। तो यहाँ पे हम लोग ना हंड्रेड हंड्रेड का डिस्टेंस ले लेते हैं, ठीक है, हंड्रेड हंड्रेड का। तो चलो हंड्रेड ये हो जाएगा टू हंड्रेड, ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड, फिर उसके बाद ये फोर हंड्रेड, ये फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड, ये हो गया आपका वन थाउजेंड, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पॉइंट्स हैं ना बच्चों, इन्हें हम लोग यहाँ पर प्लॉट करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहला क्या है, हंड्रेड और टू फोर्टी, यानी कि एक्स एक्सिस पे हमें क्या देखना है, हंड्रेड देखना है, और वाई एक्सिस पे हमें दो सौ चालीस देखना है। तो देखो बच्चों वो पॉइंट कहाँ पर आएगा आपको बताती हूँ। देखो एक्स एक्सिस पे हंड्रेड यानी कि इसके ऊपर जाएगा, बराबर, मतलब यहाँ पे आएगा। और फिर देखो वाई एक्सिस पे क्या है, 240, तो 240 कहाँ पे आएगा बच्चों, क्या लगता है आपको? तो देखो 200 और 250 के बीच में आएगा 240, ठीक है। तो अगर आप लोग ग्राफ बुक में कर रहे होंगे तो आपको प्रॉपरली पता चलेगा कि कितना लाइन पे हमको जाना है, क्योंकि देखो जो हमारा ग्राफ बुक होता है उसमें इस प्रकार से छोटे छोटे लाइन्स बने होते हैं ना बच्चों, ऐसे करके बने होते हैं कि नहीं, तो आप इसमें से काउंट कर सकते हो, ठीक है। अभी मेरे पास वो लाइन नहीं है तो मैं ऐसे ही अंदाजे से करूंगी, आप समझ जाइएगा, ठीक है। तो 240 कहाँ पे आएगा, और ये 250 है ना, तो इन दोनों के बीच में मतलब यहाँ पर आएगा लगभग लगभग हमारा 240 है ना। देखो 210, 220, 230 और ये 240, हाँ यहीं पे लगभग लगभग आएगा, ठीक है। तो वो पॉइंट हम लोग कहाँ पर प्लॉट करेंगे बच्चों, तो देखो इसके यहाँ पे जाएगा। देखिए बच्चों हमारा पॉइंट ना कुछ यहाँ पर आएगा, ठीक है, समझ में आया कि नहीं। इसके कोऑर्डिनेट भी हम लोग लिखते जाते हैं, हंड्रेड और टू हंड्रेड एंड फोर्टी, ठीक है, समझ में आया आपको। अब दूसरा पॉइंट देख लीजिए बच्चों क्या है, 300 और 300, यानी हमें एक्स एक्सिस पे भी 300 देखना है और वाई एक्सिस पे भी हमको क्या देखना है बच्चों, 300 देखना है, ठीक है। तो चलिए 300 मतलब यहाँ से ऊपर जाइएगा स्केल की मदद से, वैसे आपको लाइन बनाना नहीं है, बस आपको पॉइंट्स प्लॉट करने हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा इसके सीधे में लेने वाली हूँ ना, इसके लिए मैं स्केल का यूज़ कर रही हूँ, बाकी देखो मैं लाइन नहीं बना रही हूँ, ठीक है। और 300 इधर से कहाँ पर आएगा, तो यहाँ पे कहीं पे आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ये वाला पॉइंट, दूसरा वाला, ठीक है, जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, 300 एंड 300। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों 300 एंड 300, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, 500 एंड 450, यानी कि एक्स एक्सिस पे हमको क्या देखना है, 500 देखना है, वाई एक्सिस पे 450 देखना है। तो 450 कहाँ पे आएगा बच्चों, 400 के ऊपर, ये रहा 450, ठीक है, 450 है ना। और फिर ये 500, तो 500 से आपको यहाँ पे ऊपर जाना है, तो 450 कहाँ पे आएगा, यहाँ से आप मेजर कर लो, देखो यहीं पे कहीं पे आएगा। और 500 मतलब रुको, यस बच्चों, आपका पॉइंट ना यहाँ पर आएगा, ओके, जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या है 500 एंड 450, ठीक है। आप लोग ग्राफ बुक में अच्छे से कीजिएगा, ओके, यहाँ से सीख लो और ग्राफ बुक में अच्छे से एकदम मस्त करो, ठीक है। फिर देखो अगला क्या है, 700 एंड 350, यानी कि हमें एक्स एक्सिस पे देखना है बच्चों 700 और वाई एक्सिस पे क्या देखना है 450। तो ये एक्स एक्सिस 700 और 450 कहाँ पे आएगा, 450 है कि 350, 350 है बच्चों, सॉरी 350, ठीक है। तो 350 कहाँ पर आएगा आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे है ना 350। तो चलो देखते हैं, 350 मतलब इधर कहीं पे आएगा, और 700 बोला था ना, यस 700 मतलब यहाँ से हमें ऊपर जाना पड़ेगा। तो देखो बच्चों, यस यहाँ पर हमारा पॉइंट आएगा, कहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, तो 700 एंड 350, यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग 700 एंड 350, ठीक है। फिर उसके बाद बच्चों देख लो लास्ट में क्या है, तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट आपका 900 है, वाई कोऑर्डिनेट क्या है 160। अब बताइए बच्चों 160 कहाँ पर आएगा, तो 160 आएगा 150 के ऊपर, ठीक है। देखो ये आपका 150 है, इसके ऊपर जाओगे तो 160 मिलेगा ना आपको, 160 फिर 170 फिर 180 190 तब जाके 200 आएगा, ठीक है। तो इससे थोड़ा सा ऊपर चले जाना। अभी अगर मेरे पास ग्राफ बुक रहता तो मैं आपको वो लाइन काउंट करके बताती, ठीक है, लेकिन आप लोग अपनी, अ, ग्राफ बुक में काउंट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं पे आपका 160 आएगा, बराबर। तो चलो फिर वो वाला पॉइंट हम लोग इधर प्लॉट करते हैं। तो, अ, ऐसे ही मैं जाती हूँ अंदाज से, या फिर इससे मेज़र करके ही चलो चलते हैं। यहीं पे कहीं पे आएगा 900 बोला गया ना, तो 900 मतलब यहाँ से ऊपर। देखो हमारा जो पॉइंट है ना बच्चों वो यहाँ पर आएगा, ठीक है, 900, यस लगभग लगभग यहाँ पे आ जाएगा। चलिए तो इसके कोऑर्डिनेट्स भी हम लिख देते हैं 900 एंड क्या आएगा 160, ठीक है बच्चों। तो देख लीजिए हमने सारे पॉइंट्स यहाँ पे प्लॉट कर दिए हैं, समझा ना आपको कैसे किया। अब हमें क्या करना है, ये जो पॉइंट्स है ना इन्हें हमें एक दूसरे से ज्वाइंट कर देना है, ठीक है। कैसे ज्वाइंट करना है, देखो ये दोनों पॉइंट्स को आपस में ज्वाइंट करो, यस ये ज्वाइन कर दिया। फिर ये पॉइंट को ज्वाइन करना ऐसे, ठीक है। फिर उसके बाद ऐसे कीजिएगा, यस ये लीजिए कर दिया हमने। और फिर ये वाले पॉइंट को भी यहाँ से हमने ज्वाइंट कर दिया, ठीक है। अब देखो बच्चों मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया था कि हमारा जो polygon है ना वो कैसा होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए। क्लोज का मतलब क्या, चारों तरफ से बंद होना चाहिए। लेकिन ये तो इधर से खुला हुआ है, इधर से भी खुला हुआ है, तो ऐसे नहीं चलेगा, इसे आपको बंद करना ही पड़ेगा। तो कैसे करोगे, वही देखो, इसीलिए तो मैंने ये दो लाइन छोड़े थे। अभी आपको करना क्या है सुनो, ये जो आपका क्लास है ना, इसके पीछे का एक और क्लास आपको लेना है, ठीक है। तो इसके पीछे का एक और क्लास क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ पे ये जो आपका जीरो है ना, ये यहाँ पे अपर लिमिट बन जाएगा, ठीक है। और इसका लोअर लिमिट क्या होगा, तो यहाँ पे डिफरेंस कितने का है, हर जगह देखो डिफरेंस कितने का है बच्चों, दो दो सौ का डिफरेंस है ना, दो दो सौ का ही डिफरेंस है। तो इसके 200 पीछे जाओगे तो क्या आएगा बच्चों, यस माइनस टू हंड्रेड आएगा, माइनस में आएगा क्योंकि जीरो से हम पीछे जा रहे हैं, बराबर। और देखो इसकी फ्रीक्वेंसी हमको क्या लेनी है, जीरो लेनी है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि जो भी हम अपने मन से अगर कोई क्लास ले रहे हैं तो फिर उसकी फ्रीक्वेंसी को जीरो लेने का, ठीक है। यहाँ पे भी देखो वैसे ही करना है, इसके आप आगे वाला क्लास ले लीजिए। तो बताइए बच्चों क्या होगा, वन थाउजेंड यहाँ पे क्या बन जाएगा, लोअर क्लास लिमिट, और इससे आप 200 आगे जाएंगे तो 1200, ठीक है, जिसका फ्रीक्वेंसी हमें क्या लेना है बच्चों, जीरो लेना है, ठीक है। अब साथ ही साथ इनका क्लास मार्क भी लिख दीजिए, तो इसका क्लास मार्क क्या होगा, minus two hundred plus zero, क्या आएगा बच्चों, माइनस टू हंड्रेड, ठीक है। माइनस टू हंड्रेड का हाफ करो, माइनस हंड्रेड, मतलब यहाँ पे आ जाएगा माइनस हंड्रेड। इधर देखो एक हज़ार दो सौ और एक हज़ार कितना आएगा, बाईस सौ, बाईस सौ का आधा करो ग्यारह सौ, ठीक है। तो इसका जो ग्यारह सौ ही होगा ना, यस, इसका जो क्लास मार्क है वो क्या हो जाएगा बच्चों, इलेवन हंड्रेड, ठीक है, समझा आपको। तो चलिए अभी हम लोग क्या करते हैं, इसके कोऑर्डिनेट्स भी लिख लेते हैं। तो बताइए इसका कोऑर्डिनेट क्या आएगा, तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट तो माइनस हंड्रेड आ जाएगा, वाई कोऑर्डिनेट जीरो आएगा। यहाँ पे देखो एक्स कोऑर्डिनेट आपका इलेवन हंड्रेड आ जाएगा और वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा बच्चों, जीरो आएगा, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो दोनों पॉइंट्स हैं ना, इन्हें भी हम लोग प्लॉट करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है, minus one hundred and zero, तो एक्स एक्सिस पे हमको माइनस वन हंड्रेड देखना है, वाई एक्सिस पे जीरो, तो वो पॉइंट कहाँ पर आएगा, तो देखो माइनस वन हंड्रेड, यानी हमें पीछे लेना पड़ेगा। तो सपोज करो यहाँ पे आ गया माइनस वन हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड हंड्रेड का यहाँ पर डिस्टेंस लिया ना हमने। तो वाई एक्सिस पे जीरो, एक्स एक्सिस पे माइनस वन हंड्रेड, यानी कि वो पॉइंट यहाँ पर आएगा, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट में लिख दूँ इधर, चलिए लिख देती हूँ, minus one hundred and zero, ठीक है। ये पॉइंट मैंने प्लॉट कर दिया। उसके बाद ये लास्ट वाला भी कर देते हैं, इलेवन हंड्रेड एंड जीरो, यानी कि एक्स एक्सिस पे हमको इलेवन हंड्रेड देखना है, वाई एक्सिस पे जीरो, यानी वो पॉइंट कहाँ पे आएगा, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे सपोज करो इलेवन हंड्रेड आ गया, ठीक है, तो वो पॉइंट कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, बराबर। इसके कोऑर्डिनेट्स में लिख दूँ इलेवन हंड्रेड एंड जीरो, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे बच्चों, तो इसको और इसको इस तरीके से ज्वाइंट कर देंगे यहाँ से यहाँ तक, देखिए अच्छे से ज्वाइन कर दीजिएगा। यस, ये लीजिए हमने इसको ज्वाइन कर दिया और फिर इसको भी यहाँ से ज्वाइन कर देते हैं, ये देखिए मैंने ये भी ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो अभी ये आपका polygon बन करके तैयार हो गया, ऐसे ही करना था, ठीक है। याद रखना जो आपका polygon है ना वो कैसा होना चाहिए बच्चों, क्लोज फिगर होना चाहिए, मतलब क्लोज होना चाहिए, ठीक है, बंद होना चाहिए, खुला रहेगा तो नहीं चलेगा, ठीक है। बंद करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा क्लास अपने मन से लेना पड़ेगा, ऊपर और नीचे, ठीक है। बताइए क्या ये कंप्लीट हुआ या फिर अभी कुछ बाकी है? यस एवरीवन, बाकी है। क्या क्या बाकी है? स्केल तो लिखा ही नहीं, ये एक्स एक्सिस पे क्या दिखाया वो भी नहीं लिखा, वाई एक्सिस पे क्या दिखाया वो भी नहीं लिखा, सब कुछ लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो वाई एक्सिस पे हमने क्या दिखाया बच्चों, फ्रीक्वेंसी यानी कि फैमिलीज, है ना। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों फैमिलीज, ठीक है, यस। उसके बाद एक्स एक्सिस पे हमने क्या दिखाया है, तो एक्स एक्सिस पे हमने दिखाया है इलेक्ट्रिसिटी बिल इन रुपीस, तो यहाँ पे लिखिएगा इलेक्ट्रिसिटी बिल इन रुपीस। सबके नंबर होते हैं, ठीक है, छोड़ के बिल्कुल भी कुछ भी मत आना, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी बिल लिख दिया। अब उसके बाद यहाँ पे स्केल लिख देते हैं। चलिए स्केल को तो ध्यान पूर्वक लिखना पड़ेगा। एक्स एक्सिस पे क्या दिखाया है, देखो one centimetre which is equal to, हमने यहाँ पे कितने का डिस्टेंस लिया है बच्चों, हंड्रेड हंड्रेड का लिया है ना, तो वन सेंटीमीटर बराबर हमने क्या लिया है, हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं रुपीज़ वन हंड्रेड, ठीक है। फिर उसके बाद वाई एक्सिस पे हमने फैमिलीज को रिप्रेजेंट किया है, तो one centimetre which is equal to क्या लिया है हमने बच्चों, देखो फिफ्टी फिफ्टी का डिस्टेंस लिया है ना, तो क्या लिखेंगे फिफ्टी फैमिलीज, ठीक है। समझ में आया आपको? तो देख लीजिए क्वेश्चन नंबर टू हमने कंप्लीट कर लिया, बहुत ही सिंपल है। आप लोग थोड़ी सी बस प्रैक्टिस करोगे और थोड़ा दिमाग लगा करके करोगे, आपको अच्छे से समझ में आएगा। Statistics तो बहुत ही आसान है, ठीक है। चलिए आप इसको देख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। तो चलिए बच्चों अभी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो डेटा दिया गया है इसे हमें रिप्रेजेंट करना है किसकी मदद से, तो फ्रीक्वेंसी polygon की मदद से, ठीक है। तो कैसे होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इस तरीके से कॉलम्स बनाने पड़ेंगे, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। यहाँ पे क्या आता है बच्चों पहले में, यस एवरीवन क्लास आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास में क्या दिया है, रिजल्ट दिया है ना, तो इधर आप लिख दीजिएगा रिजल्ट। किसमें दिया है, परसेंटेज में दिया है, तो यहाँ पे लिख दीजिए परसेंटेज, ठीक है। फिर सेकंड कॉलम में क्या आता है बच्चों, मैंने बताया था ना क्लास मार्क, ठीक है। याद रखिए इसमें तो आपको क्लास मार्क लिखना ही है कंपलसरी, ठीक है। फिर उसके बाद इधर क्या आता है, तो फ्रीक्वेंसी आता है, यहाँ पे हम लिख देते हैं फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे लिख दीजिए ब्रैकेट में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या आता है, तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट्स, यानी पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स आते हैं, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट्स।
ठीक बच्चों, चलिए अभी क्लास लिखते हैं। तो क्लास क्या है, thirty to forty, forty to fifty, है ना। एक लाइन छोड़ दीजिएगा, किसके लिए आपको बताया था ना पहले, तो चलो एक लाइन यहाँ पे छोड़ दो, उसके बाद से लिखते जाओ। तीस से चालीस है, फिर चालीस से पचास है, ठीक है, चलो अच्छी बात है। फिर पचास से साठ, फिफ्टी टू सिक्सटी है, फिर उसके आगे sixty to seventy, seventy to eighty, पूरा लिखते जाइए, ठीक है। ये देखिए बच्चों, मैंने यहाँ पे क्लास लिख लिया है। उसके बाद अभी हम लोग क्लास मार्क लिखेंगे। तो देखो क्या करना होता है इसके लिए, इन दोनों को प्लस करने का, डिवाइड करने का टू से, ठीक है। तो तीस और चालीस कितना होता है बच्चों, सत्तर। सत्तर को टू से डिवाइड करो, सत्तर का आधा कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव। तो यहाँ पर हम लिख देंगे थर्टी फाइव, ठीक है। फिर फोर्टी और फिफ्टी को प्लस करेंगे तो नाइन्टी आएगा, नाइन्टी का आधा करोगे तो बच्चों क्या आएगा, यस एवरीवन फोर्टी फाइव, ठीक है। यहाँ पे देखो साठ और पचास, एक सौ दस, एक सौ दस का आधा करो पचपन, यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी फाइव। सत्तर और साठ, साठ साठ एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ तीस का आधा करो बच्चों, यस सिक्सटी फाइव हो जाएगा। फिर अस्सी और सत्तर तो एक सौ पचास, एक सौ पचास का आधा करेंगे तो सत्तर सत्तर एक सौ चालीस यानी कि पचहत्तर आ जाएगा, सेवेंटी फाइव, ठीक है। फिर उसके बाद अस्सी और नब्बे कितना होगा, आठ आठ सोलह, एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर का आधा करेंगे तो बच्चों कितना आएगा, तो आएगा एटी फाइव, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं एटी फाइव। फिर ये देखो सौ और नब्बे, एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे का आधा करो, एक सौ नब्बे ही आएगा ना, तो नाइन्टी फाइव आएगा, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों नाइन्टी फाइव, बराबर। अब उसके बाद यहाँ पे फ्रीक्वेंसी लिखते जाएंगे, तो देखो पहली फ्रीक्वेंसी कितनी है, सेवन, यहाँ पे लिख देंगे बच्चों सेवन, ठीक है। याद रखना एक लाइन हमने छोड़ा हुआ है, ओके। देखो नीचे भी और ऊपर भी। फिर उसके बाद दूसरी फ्रीक्वेंसी कितनी दी है, थर्टी थ्री, इस क्लास की फ्रीक्वेंसी कितनी है, फोर्टी फाइव, इसकी सिक्सटी फाइव, सही है ना। इसका फ्रीक्वेंसी कितना है बच्चों, सिक्सटी टू सेवेंटी वाले का सिक्सटी फाइव है, चलो ठीक है, अच्छी बात है। सेवेंटी टू एटी वाले का फोर्टी सेवन है, यहाँ पे हम लिख देंगे फोर्टी सेवन। फिर उसके बाद एटीन एंड फाइव, तो ये एटीन हो गया और ये हो गया फाइव, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स लिखेंगे। तो ये हमारा क्या होता है, मैंने आपको बताया था ना, ये एक्स होता है और ये क्या होता है बच्चों, वाई होता है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रख करके इधर लिखना। तो बताइए यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट आपका क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा, वाई कोऑर्डिनेट होगा बच्चों सेवन, ठीक है। यहाँ पे देखो एक्स कोऑर्डिनेट फोर्टी फाइव होगा और वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा थर्टी थ्री। फिर वैसे ही यहाँ पे भी करना है, देखो आपका एक्स कोऑर्डिनेट फिफ्टी फाइव होगा, वाई कोऑर्डिनेट फोर्टी फाइव होगा। यहाँ पे देखो एक्स कोऑर्डिनेट आपका सिक्सटी फाइव हो जाएगा and Y coordinate is also sixty five. फिर यहाँ पे देखो सेवेंटी फाइव और फोर्टी सेवन आएगा, इधर क्या आएगा बच्चों, eighty five and eighteen, and last में क्या आ जाएगा, नाइन्टी फाइव एंड फाइव, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आई। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों, तो पहला तो वाई एक्सिस बनाएंगे, उसके बाद से ये एक्स एक्सिस बनाएंगे, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे लिखने का ऐसे एक्स और डैश, फिर यहाँ पे वाई डैश, ठीक है। जो हमारा निगेट मतलब निगेटिव वाला होता है, माइनस वाला, उधर इस प्रकार से डैश लगाना होता है, जानते ही हैं आप लोग, ठीक है। अब चलिए इसकी नंबरिंग कर देते हैं। और देखो बच्चों क्या यहाँ पे क्रिंक मार्क आएगा, आपको क्या लगता है आएगा कि नहीं? तो देखो बच्चों ये कहाँ से शुरू हो रहा है, ये और डायरेक्टली तीस से शुरू हो रहा है, यानी कि यहाँ पे क्रिंक मार्क हम लोगों को बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो बना दिया जाए, चलिए बनाई देते हैं। यहाँ पे ऐसे लाइन खींचो, एक ऊपर लेकर के जाओ, फिर ऐसे नीचे आ जाओ, फिर यहाँ से ये लाइन मिला दो, ठीक है। ये हो गया आपका क्रिंक मार्क, ओके। यहाँ पे देखो इस तरीके से हम लोग नंबरिंग करेंगे। वन वन सेंटीमीटर का डिस्टेंस लीजिएगा आपके ग्राफ बुक में, जैसे मैं ले रही हूँ, देखते जाइए अच्छे से, ठीक। अब यहाँ पे नंबर्स लिख देते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पर अभी हम जो polygon बनाने वाले हैं उसमें हम लोग ना ये क्लास को कंसिडर करेंगे। देखो पिछले वाले क्वेश्चन में हमने क्या किया था बच्चों, क्लास मार्क को कंसिडर किया था, है ना, और सारे क्लास मार्क को हमने इधर लिख करके दिखाया था। लेकिन इस बार हम क्या करने वाले हैं ना, हम लोग ना ये क्लास को कंसिडर करके सॉल्व करेंगे, यानी कि हम ना ये सब कुछ नहीं लिखने वाले इसके ऊपर, मतलब एक्चुअल में रिप्रेजेंट तो हम लोग इसी पॉइंट को करेंगे, यानी कि यही वाला कोऑर्डिनेट लेंगे, लेकिन बस वो दिखाई नहीं देगा, ठीक है। आपको बताती हूँ कैसे। चलो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं और दस दस का डिस्टेंस ले लेते हैं, तो ये टेन ट्वेंटी फिर थर्टी फोर्टी, फिर उसके बाद क्या आएगा बच्चों, फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे sixty seventy eighty ninety and hundred, एक और आगे चले जाते हैं, हंड्रेड के बाद एक सौ दस, ठीक है। फिर उसके बाद इधर भी हम लोग कर लेते हैं इसकी भी नंबरिंग, वन वन सेंटीमीटर का इधर भी आप लोग डिस्टेंस ले लीजिएगा। अब इसकी नंबरिंग कैसे की जाए, तो यहाँ पे कैसे फ्रीक्वेंसी दी गई है, सात, थर्टी थ्री, फोर्टी फाइव, है ना। तो एक काम करते हैं बच्चों, यहाँ पे हम लोग टेन टेन का डिस्टेंस ले लेते हैं, ठीक है। इधर ज़ीरो है, ये टेन, ये twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, ठीक है, समझा आपको। अभी चलिए हम लोग ना ये जो पॉइंट्स हैं इनको हम प्लॉट करते हैं, बराबर। चलो अब एकदम ध्यान से आप लोगों को सोच समझ करके करना है। तो देखो यहाँ पे क्या है बच्चों, एक्स कोऑर्डिनेट आपका थर्टी फाइव है, वाई कोऑर्डिनेट क्या है सेवन, ठीक है। तो थर्टी फाइव कहाँ पर आएगा, थर्टी फाइव कहाँ पे आएगा, थर्टी और फोर्टी के बीच में आएगा, यहाँ पर आएगा, बराबर। उसके बाद वाई कोऑर्डिनेट क्या है बच्चों, सेवन, तो सेवन कहाँ पर आएगा, तो सेवन तो दस के नीचे ही कहीं पे आएगा ना। देखो यहाँ से अगर हम काउंट करेंगे, जैसे आपको समझाती हूँ सुनो, जो आपका ग्राफ बुक होता है ना बच्चों, वो इस तरीके से बॉक्स में बना होता है, है ना, ऐसे करके बॉक्स बने होते हैं ना, फिर उसमें बहुत सारे ये छोटे छोटे लाइन्स होते हैं ऐसे करके, ठीक है, इस तरीके से लाइन होते हैं ना, एक दो तीन, फिर ये चार होगा, ये पाँच होगा, छः सात आठ नौ, और फिर ये लास्ट वाला क्या होता है बच्चों, दस होता है, ठीक है।
हमें क्या करना है, सेवन लेना है ना, तो सेवन आप कैसे देखोगे बच्चों, तो यहाँ से आप लोग काउंट कीजिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट जो है बच्चों ये आपका क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग अपने ग्राफ बुक में अच्छे से एक एक लाइन काउंट करके लिखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से सेवन कहाँ पे आएगा, लगभग लगभग इधर आ जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एक्स एक्सिस पे थर्टी फाइव लेना है, वाई एक्सिस पे क्या लेना है, सेवन लेना है, यानी कि वो पॉइंट कहाँ पे आएगा, यहाँ से थोड़ा स्केल की मदद से हम लोग देख लेते हैं। तो इधर रखा मैंने स्केल और ये रुको एक मिनट, स्केल से नहीं, ऐसे ही मैं अंदाज से करती हूँ। ये कहाँ पे आएगा, यस यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और थर्टी फाइव मतलब ये, ठीक है, देखो थर्टी फाइव और ये हो गया सेवन, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट लिखते जाइए साथ ही साथ, चलिए लिख देते हैं इसका कोऑर्डिनेट क्या हो गया बच्चों, थर्टी फाइव एंड सेवन, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? तो देखिए अब भी हमने क्या किया, हमने एक्चुअल में तो यही पॉइंट दिखाया, यानी कि क्लास मार्क ही दिखाया, ठीक है, लेकिन हमने यहाँ पे ये थर्टी फाइव को लिखा नहीं है। पिछले वाले क्वेश्चन में हमने क्या किया था बच्चों, जैसे अगर हमारा क्लास मार्क हंड्रेड था तो ये हंड्रेड इसके ऊपर दिखाई दे रहा था, लेकिन इस बार दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। थर्टी फाइव कहीं पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है क्या? नहीं, एक्चुअल में तो ये थर्टी फाइव है लेकिन वो दिखाई नहीं दे रहा, समझ में आ रहा है? तो आप दोनों भी तरीके से कर सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर है। तो चलो ये पहला पॉइंट तो हमने कर दिया। अब उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है बच्चों, 45 एंड 33, यानी कि एक्स एक्सिस पे हमको क्या देखना है, 45 देखना है, और वाई एक्सिस पे क्या देखना है, 33 देखना है, ठीक है। तो वाई एक्सिस पे 33, 33 कहाँ पे आएगा, तो 30 और 40 के बीच में आएगा। तो यहाँ से आपको तीन लाइन ऊपर जाना है, जैसे ये जो लाइंस होती है ना इसमें काउंट करोगे एक दो तीन, मतलब ये आपका 33 होगा, ठीक है। तो 33 लगभग लगभग यहाँ पर आएगा, इसके बीचों बीच तो 35 आएगा, यानी कि 33 यहाँ पर आएगा, बराबर। और वाई एक्सिस पे हमको 45 देखना है, तो 45 कहाँ पे आएगा बच्चों, 40 और 50 के बीच में, यानी कि यहाँ पर, ठीक है। तो वो पॉइंट कहाँ पे मिलेगा हमको, देखो ध्यान से, ये 33 यहाँ से ऐसे करके हम लोग जाएंगे, ठीक है, और 45 मतलब इधर, बराबर। चलो इसके कोऑर्डिनेट्स हम लिख देते हैं। तो इसका कोऑर्डिनेट क्या हो गया बच्चों, 45 एंड 33, समझा। उसके बाद यहाँ पे अगला है 55 एंड 45, यानी कि हमें वाई एक्सिस पे क्या देखना है बच्चों, 45 देखना है, एक्स एक्सिस पे 55। तो 55 मतलब इधर कहीं पे आएगा, इन दोनों के बीच में, है ना। देखो सेम तरीके से इधर भी आपको काउंट करना है, जैसे कि जो हमारा बॉक्स होता है उसमें ऐसे 10 लाइन छोटे छोटे बने होते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो आपको क्या करना है, काउंट करना है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच जहाँ पे आएगा ना वो वो वाला पॉइंट आपको लेना है, ठीक है। तो ये बीचों बीच में आएगा, ठीक है। और 55 एंड 45, 45 है ना, 55 एंड 45, तो 45 कहाँ पे आएगा बच्चों, तो इन दोनों के बीच में, यानी कि यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो वो पॉइंट किधर हम लोग दिखाएंगे, देखो ये यहाँ से ऊपर गया, ये ऊपर गया, मतलब ये वाला पॉइंट, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट्स हम लिख देते हैं, 55 एंड 45। समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? समझते जाइए अच्छे से, ठीक है। जब भी आप लोग ग्राफ बुक में करोगे ना अपने, तब आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। चलो अभी मैं इसको रफ कर देती हूँ, बस आपको समझाने के लिए बनाया था। चलिए यहाँ तक तो हो गया। अब ये वाला देखिए क्या है, 65 एंड 65। तो 65 कहाँ पर आएगा? तो 60 और 70 के बीच में आ जाएगा, और इधर भी 60 एंड 70 के बीच में आएगा, बराबर। तो यहाँ से हम लोग सीधे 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 जाते हैं इधर, और, और 65 मतलब यहाँ से ये ऊपर जाएगा, यानी कि दिस वाला पॉइंट, ठीक है, सही पकड़ा है मैंने। चलिए इसके कोऑर्डिनेट हम लिख देते हैं 65 एंड 65, यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट भी क्या है बच्चों, 65 है, और वाई कोऑर्डिनेट भी क्या है, 65 है, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, अगला यहाँ पर क्या है, देखो 75 एंड 47। अब बताइए 47 कहाँ पर आएगा बच्चों? तो 47 कहाँ पे आएगा, 45 के ऊपर आएगा, यानी कि 40 और 50 के बीच में आएगा। कहाँ पे आएगा, देखो ये मेरा क्या है 45, बराबर। इसके थोड़ा और, ये क्या है 45 है ना, 45, इसके थोड़ा और अगर मैं ऊपर चली जाऊँ तो यहाँ पे मुझे 47 मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया 47 और 75 हमको देखना है यहाँ पर। तो देखो 75 कहाँ पे आएगा बच्चों, 70 और 80 के बीचों बीच, ठीक है। तो चलो यहाँ से हम इसको लेकर के चलते हैं। तो ये वाला पॉइंट कहाँ पे आएगा, ऐसे सीधे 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 जाते रहिए, यस इसके थोड़ा सा ऊपर है ना, और 75 मतलब यहाँ से आ जाइए यहाँ पर, ठीक है, इसके थोड़ा ऊपर, यस ये वाला पॉइंट हमारा हो जाएगा, जिसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा 75 और 47, समझा। चलो आगे चलते हैं। अगला यहाँ पे है 85 एंड 18। तो 85 कहाँ पे आएगा बच्चों, तो 85 देखो 80 और 90 के बीच में, यानी कि वो पॉइंट लगभग लगभग यहाँ पे आ जाएगा। और देखो आपका वाई कोऑर्डिनेट क्या है 18। अब बताइए 18 कहाँ पर आएगा, तो 18 कहाँ पर आएगा, देखो बच्चों यहाँ पर बच्चों आपका क्या आ जाएगा 18, ठीक है। तो 85 और 18, तो यहाँ से सीधे सीधे चलते जाइए, ये 18 वाली लाइन जा रही है, ठीक है, ये ऐसे करके गए हम यहाँ पे आकर के रुक गए, ठीक है। क्या लेना था, 85 लेना था ना, तो 85 मतलब इधर से ऊपर आ जाओ, यानी कि ये वाला पॉइंट, ठीक है, 18, थोड़ा सा और इसको नीचे ले लेते हैं, ठीक। इसके कोऑर्डिनेट्स हम लिख देते हैं, बोलो 85 एंड 18, ठीक है, 85 एंड 18, ओके। फिर यहाँ पे लास्ट में देखो क्या है बच्चों, 95 एंड 5, तो 5 कहाँ पे आएगा, तो 5 यहाँ पे आ जाएगा 0 से 10 के बीचों बीच, ये 5 हो गया। और 95, 95 कहाँ पे आएगा बच्चों, तो 90 और 100 के बीच में, यानी कि यहाँ पर। और 5 बोले तो यहाँ से इधर से नापते जाओ, यस यहीं पे कहीं पे आ जाएगा ये वाला पॉइंट, इधर नहीं इधर इधर, ठीक है, यहाँ पर, बराबर। 5 तक तो ये इधर ही आएगा ना, देखो यहाँ से हम सीधे सीधे गए, यस ये वाला पॉइंट हमारा हो जाएगा। इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, 95 एंड 5, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आप लोगों को कैसे हमने ये सारे पॉइंट्स को प्लॉट किया। अब उसके बाद से क्या करना होता है बच्चों, यस यहाँ पर ये जो पॉइंट्स हैं इनको हम लोग क्या कर देंगे, एक दूसरे से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो चलिए फिर ज्वाइन करते हैं।
देखो पहले तो ये दोनों पॉइंट्स को करना, यस कर दिया, फिर इसको करो, लीजिए ये भी कर दिया, फिर इसको भी करो। ये जो थोड़े कोऑर्डिनेट्स है ना बच्चों, मतलब ये जो कोऑर्डिनेट्स है थोड़ा किनारे लिखा करो। रुको मैं इधर मिटा करके आपको बता देती हूँ। यहाँ पे क्या था, 45 एंड 55 था ना, देख लेते एक बार। 45 नहीं, 45 नहीं था, क्या था, रुको, 55 एंड 45 था, ओके 55 एंड 45 था, देखो हाँ सही है, समझे। फिर यहाँ से इसको ज्वाइंट करना, फिर यहाँ से इसको, एंड लास्ट में ये, ठीक है। तो क्या आपका polygon यहाँ पे कंप्लीट हुआ है बच्चों, बताइए? नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि ये क्लोज नहीं है ना, मैंने क्या बोला था, पूरा क्लोज रहना चाहिए, ठीक है। ये तो इधर से खुला हुआ है, इधर से भी खुला हुआ है, तो फिर इसको बंद करने के लिए क्या करना होगा, हमें फिर से एक्स्ट्रा, मतलब दो एक्स्ट्रा क्या लेने पड़ेंगे बच्चों, क्लास लेने पड़ेंगे, ठीक है। एक तो ऊपर दूसरा नीचे। तो चलिए इसके ऊपर जाइए बच्चों, तो एक एक्स्ट्रा क्लास क्या हो जाएगा, तो ये जो 30 आपको दिखाई दे रहा है ये यहाँ पे अपर लिमिट बन जाएगा, लोअर लिमिट क्या बनेगा, तो देखो हर जगह डिफरेंस कितने का है, तो 20-20 का डिफरेंस है ना, नहीं 10-10 का डिफरेंस है, आप लोग देख सकते हो, 30 से 40, 40 से 50, तो 30 के हम लोग 10 पीछे जाएंगे तो बच्चों क्या आ जाएगा, 20, ठीक है। जिसकी फ्रीक्वेंसी हमको क्या लेनी है, 0 लेनी है, याद रखना आपने मन से लिया तो फ्रीक्वेंसी 0 ही लेने का, ठीक है। और क्लास मार्क क्या हो जाएगा, 30 और 20 कितना होता है, 50, 50 का आधा करो 25, ठीक है। फिर इधर नीचे भी हम लोग ले लेंगे तो ये हमारा लोअर लिमिट बन जाएगा, इससे 10 आगे जाइए 110, ठीक है। अब इसका आधा करिए, मतलब इसका क्लास मार्क बताइए, तो 110 और 100 कितना होता है, 210, 210 का आधा कितना हो जाएगा बच्चों, तो, अ, 210 का होगा 105, 105 ही होगा शायद से, हाँ एक बार देख भी लेते हैं, 210 है ना, तो इसका आधा टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा, नहीं एक मिनट एक मिनट, हाँ बच्चों सही बोला था मैंने, 105 आएगा, ठीक है। ये लीजिए लिख दिया। और इसकी फ्रीक्वेंसी हमको क्या लेनी है बच्चों, अपने मन से 0 ही लेना है, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ये जो दोनों पॉइंट्स है ना, मतलब इसके कोऑर्डिनेट पहले तो लिख लेते हैं, तो यहाँ पे 25 और 0 आ जाएगा, यहाँ पर क्या आएगा बच्चों 105 और ये 0, ठीक है। तो इसे हम लोग यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे। तो चलिए फिर देखते हैं यहाँ पे क्या है, 25 और 0, तो एक्स कोऑर्डिनेट हमको क्या लेना है, 25 लेना है, और वाई कोऑर्डिनेट क्या लेना है बच्चों, 0। तो 25 कहाँ पे आएगा, 20 और 30 के बीचों बीच, यानी कि यहाँ पर, बराबर। इसके कोऑर्डिनेट हम लोग लिख लेते हैं 25 एंड 0, ठीक है। फिर ये लास्ट वाला देख लो, 105 और 0, तो 105 कहाँ पे आएगा, 100 और 110 के बीच में, ठीक है। तो 100 और 110 ये रहा, ठीक है, इसके बीच में ये वाला पॉइंट आ गया, तो इसके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे बच्चों, 105 और 0, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से मिला देंगे, देखो ये वाले पॉइंट को मिला दिया, ये लीजिए, फिर यहाँ से इन दोनों को मिला देंगे, ये लीजिए, ये भी हमने कर दिया।
ठीक है? तो देख लीजिए, अब जाके आपका ये जो फिगर है ना बच्चों, ये कंप्लीट हुआ, क्योंकि ये चारों तरफ से अभी क्लोज्ड है, कहीं से भी खुला नहीं है। देखो ये इधर से हर जगह से क्लोज है ना, कहीं पे आपको खुला हुआ दिखाई दे रहा है नहीं, तो ये आपका polygon बन करके तैयार हो गया। ऐसे ही करना है, ठीक है। अब उसके बाद स्केल लिख लीजिए, और आपने वाई एक्सिस पे क्या रिप्रेजेंट किया है, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे लिखिएगा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। और इधर हमने क्या दिखाया है, रिजल्ट्स दिखाया परसेंटेज में, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं रिजल्ट्स इन परसेंटेज, बराबर। चलिए बच्चों अभी स्केल लिख लेते हैं, तो यहाँ पे आएगा scale X axis, X axis के ऊपर हमने क्या लिया है, 1 centimetre which is equal to कितने का डिफरेंस लिया है बच्चों, सौ, अ, दस दस का लिया है ना, तो क्या लिखेंगे हम लोग 10%, ठीक। फिर वाई एक्सिस पे क्या रिप्रेजेंट किया है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ठीक है, तो 1 centimetre which is equal to हमने क्या लिया है, तो 10 स्टूडेंट्स लिए हैं, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं 10 स्टूडेंट्स, समझे। तो यस फाइनली आपका ये जो क्वेश्चन नंबर 3 है ना बच्चों, ये कंप्लीट हुआ, ठीक है। इसी के साथ ही practice set सिक्स पॉइंट होता है, सिक्स पॉइंट फाइव होता है कंप्लीट। इसमें तीन ही क्वेश्चंस दिए गए थे, ठीक है, तीनों के तीनों हमने सॉल्व कर लिए हैं, तो आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और आप लोग हमारे Telegram चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको जो भी मैं एक्सरसाइज यहाँ पे सॉल्व करवाती हूँ उसकी पीडीएफ फाइल मिल जाती है, ठीक है। तो Telegram चैनल को ज़रूर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलो बच्चों चलते हैं, अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले एक्सरसाइज के साथ, यानी कि 6.6 के साथ। ओके, चलो गुड बाय एवरीवन।